रूस से भारत को S-400 मिसाइल सिस्टम मिल गया है S-400 मिसाइल डिफेंज सिस्टम को दुनिया में सबसे एडवांस माना जाता है भारत इस मिसाइल डिफेंज सिस्टम की पाँच रेजिमेंट्स की खरीद कर रहा है भारत को इस पर तक्रीवन 5 अरब डॉलर यानी 40,000 करूर रुपे का खर्च पड़ेगा मुदि सरकार के नित्रत में हुई ये डील देश की अब तक की सबसे बड़ी डिफेंज डिल मानी जा रही है रूस भारत के बीच S-400 मिसाइल सिस्टम का करार होने के बाद से चीन और पाकिस्तान बेहत परिशान है जीन की चिंता ये है कि भारत के रक्षा तंत्र में S-400 मिसाइल सिस्टम के जोड़ने से भारत उसकी बराबरी कर लेगा तो वही नापाक पाकिस्तान खौप में है एरजीफ बियस थनोबा की माने तो S-400 वायू सेना के लिए एक पुस्टर शॉट जैसा होगा भारत को पड़ोसी देशों के खत्रे से निपटने के लिए लंबे समय से इसकी खासी ज़रूरत थी S-400 मिसाइल सिस्टम एक ही राउंड में 36 वार करने और दुश्मन के क्रूव, एरक्राफ्ट और बैलिस्टिक मिसाइलों को मार गिराने में सक्षम होगा इसके जरीए अब अर्थ पर दुश्मनों के हमले का खत्रा सत्म हो जाएगा पीते कई सालों से अमेरिका तमाम देशों को रूस और इरान के स्थास कमधवता करने पर प्रतिवन एवं अन्य तरह की धंकिया देता रहा है लेकिन मोदी सरकार ने रूस के साथ S-400 मिसाइल सिस्टम का करार कर रूस और अमेरिका को ये संदेश भी दिया है कि भारत उन पर निर्वर जरूर है लेकिन भारत किसी का दबाव नहीं स्विकार कर सकता S-400 मिसाइल सिस्टम जो रूस से भारत को मिला है इस मिसाइल सिस्टम के मिलने से भारत का डिफेंज सिस्टम काफी मजबूत हो गया है और इससे पाखनिस्तान बेहत डड़ा हुआ है रूस से हुए S-400 मिसाइल सिस्टम के करार को मूदी सरका की एक बड़ी उपलब्धी के तौर पर देखा जा रहा है इस मिसाइल सिस्टम का पूरा नाम S-400 ट्रैम्प है जिसे नाटो देशों में S-A-21 ग्रोलर के नाम से पुकारा जाता है ये लंबी दूरी का जमीन से हवा में मार करने वाला मिसाइल सिस्टम है जिसे रूस ने बनाया है S-400 का सबसे पहले साल 2007 में उप्योग हुआ था जोकी S-300 का अपडेटेड वर्जन है साल 2015 से भारत रूस में इस मिसाइल सिस्टम की डील को लेकर बात शुरू हुई थी कई देश रूस से ये सिस्टम खईदना चाते हैं क्योंकि इसे अमेरिका के थाड यान टर्मिनल हाई अल्टिट्यूड एरिया डिफ्रेंस सिस्टम से बेहतर माना जाता है इस एक मिसाइल सिस्टम में कई सिस्टम एक साथ लगे होने के कारण इसकी सामरिक शम्ता काफी मजबूत मानी जाती है अलग अलग करने वाले कई राडार खुद निशाने को चिन्फित करने वाले एंटि एर क्राफ्ट मिसाइल सिस्टम लॉंचर कमाड और कंट्रोल सिंटर एक साथ होने के कारण एस फोर हंडेट की दुनिया में काफी मांग इसकी मारक शम्ता अचूख है क्योंकि ये एक साथ तीन दिशाओं में मिसाइल दाग सकता है 400 किलोमीटर की रेंज में एक साथ कई लडाकों विमान, बैलेस्टिक वक प्रूज मिसाइल और ड्रोन पर ये हमला कर सकता है S-400 ट्राइम्ट मिसाइल एक साथ सो हवाई खतरों को भाप सकता है और अमेरिका निर्मित F-35 जैसे छे लडाकों विमानों को दाग सकता है रूस के साथ S-400 टील होने के बाद भारत दुनिया का तीसरा देश बन गया है जिसके पास ये मिसाइल सिस्टम है इसके पहले चीन और तुर्की के पास रूस ये डील कर चुका है इस डील को लेकर पाकिस्तान काफी चिंतित है अभी हाली में पाकिस्तान के सूचना मंदरी ने रूस के साथ इस डील को बड़ी परिशानी बताया था पाकिस्तान भी रूस के साथ इस मिसायल सिस्टम को खरीदना चाता है लेकिन रूस के साथ उसकी बात नहीं बन रही